आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं Tecno Spark 9 का frpbypass करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का google accountlock remove करने का तरीका। आप देख सकते हैं दोस्तों बैक साइड में नीचे की तरफ टेक्नो स्पार्क की ब्रांडिंग है और मॉडल नंबर आपको बता दिया मैंने, मॉडल नंबर है Tecno Spark 9। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, अगर आप Tecno Spark 9 यूज़ कर रहे हैं और आपकी डिवाइस frplock है यानी कि google accountlock है, तो मेरी इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे आप अपने Tecno Spark 9 का एफआरपी यानी कि गूगल अकाउंट bypass कर पाएंगे। कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हमें यहाँ करना क्या होगा, डिवाइस को जल्दी से किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ पे डिवाइस को मैंने किसी वाईफाई से कनेक्ट कर दिया। डिवाइस कनेक्ट हो चुकी है। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। कुछ सेकंड यहाँ वेट करिए। एक चीज और ध्यान दीजिए, ये जो मेथड मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इस मेथड से आप टेक्नो के उन सारे डिवाइसेस का frpbypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। बिल्कुल सेम टू सेम इसी मेथड से आपको टेक्नो के उन सारे डिवाइसेस का frpbypass करना है जिनका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। ये देखिए, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस frplock होती है यानी कि google accountlock होती है। यहाँ पे डिवाइस का frpbypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन वेरीफाई पिन, यानी कि आपको ये पिन वेरीफाई करना होगा। तो दोस्तों ये पिन हमें नहीं पता है। एक चीज और ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अगर वेरीफाई पिन का ऑप्शन है तो यहाँ पे वेरीफाई पासवर्ड या पैटर्न का भी ऑप्शन हो सकता है। सेकेंड ऑप्शन ऊपर की तरफ देखिए लिखा है ब्लू कलर का, use my Google account instead, तो मैं सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूं। कुछ सेकंड वेट करेंगे तो यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। ओके, तो अब तो कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से frplock है, क्योंकि यहाँ पे डिवाइस का frpbypass करने के लिए आपको इसी डिवाइस का गूगल अकाउंट यानी कि जीमेल आईडी वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मैंने आपको बताया ना आपको किसी laptop पीसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। withoutpc विदाउट laptop घर बैठे बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने Tecno Spark 9 का frpbypass कर पाएंगे और इस मेथड से टेक्नो के उन सारे डिवाइसेस का frpbypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। तो अब देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको यहां से बैक जाना होगा कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। तो हम यहां से बैक चलेंगे। ध्यान दीजिए आपको बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे। ओके, ये देखिए कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे हम आ चुके हैं। यहाँ पे हमने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। यहाँ साइड में देखिए आपको क्यूआर कोड का ऑप्शन मिलता है, आप सिंपल इस पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे देखिए नियर बाई का ऑप्शन है, आप सिंपल नियर बाई पे क्लिक करें। नियर बाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए टर्न ऑन का ऑप्शन मिलता है, आप सिंपल टर्न ऑन पे क्लिक कर दें। ओके, जैसे ही टर्न ऑन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों नीड हेल्प शेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा, आप सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक कर दें।
कुछ सेकंड वेट करेंगे यहाँ पे। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ये इंटरफेस आपको शो करेगा। ऊपर की तरफ देखिए थ्री डॉट है, आप सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक करना बिल्कुल पहले वाले ऑप्शन पे, यानी कि शेयर आर्टिकल पे। जैसे ही शेयर आर्टिकल पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए शेयर के ये सारे ऑप्शन आपके सामने आएंगे।
यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है जीमेल का। आपको करना क्या है, जीमेल को कंटिन्यू प्रेस करके रखना है। तो इसके लिए आप अपनी एक फिंगर ले जाएं और जीमेल को ऐसे कंटिन्यू प्रेस करके रखें। ओके, ऐसा करने से कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अभी आपको करना क्या है, सबसे ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिलता है नोटिफिकेशंस का, आप सिंपल नोटिफिकेशंस पे क्लिक करें। नोटिफिकेशंस के बाद आपको बिल्कुल नीचे आना है। बिल्कुल नीचे एक ऑप्शन मिलेगा additional setting in the app, आप सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करें। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर की तरफ देखिए थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, आप सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक करना है बिल्कुल लास्ट वाले ऑप्शन पे, यानी कि हेल्प एंड फीडबैक पे। हेल्प एंड फीडबैक पे क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड वेट करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब ऊपर की तरफ देखिए एक सर्च बॉक्स है, उसमें लिखा है सर्च हेल्प, आप सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे ही इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सिंपल आपको टाइप कर देना है दोस्तों डिलीट। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे मैंने सिंपल टाइप किया डिलीट। जैसे ही डिलीट टाइप करेंगे तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला option delete disable and manage, आपको सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओके, जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब नीचे आइए। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए नंबरिंग है, यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे लिखा है tap to go to application settings, आपको सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिवाइस में बाय डिफॉल्ट जो एप्लीकेशंस की लिस्ट है, ये देखिए सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट आपको यहाँ पे शो करने लगेगी। आपको करना क्या है, सबसे ऊपर आइए।
बिल्कुल ऊपर आएंगे तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको मिलेगा दोस्तों एंड्रॉयड ऑटो, आपको सिंपल एंड्रॉयड ऑटो पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे करना क्या है, आपको इस एप्लीकेशन को डिसेबल करना है, उसके बाद फोर्स स्टॉप। तो कैसे करेंगे, आप सिंपल यहाँ नीचे से डिसेबल पे क्लिक करिए, उसके बाद आपको डिसेबल ऐप पे क्लिक करना है, उसके बाद आप फोर्स स्टॉप करिए और लास्ट में आपको सिंपल ओके पे क्लिक कर देना है। ठीक है, एंड्रॉयड ऑटो इसका वर्क फिनिश हो गया, हम बैक चलेंगे। बैक आने के बाद सेकंड नंबर का एप्लीकेशन दोस्तों है एंड्रॉयड सेटअप, तो आप सिंपल एंड्रॉयड सेटअप पे क्लिक करें। ओके, आपको करना क्या, इस एप्लीकेशन को सिर्फ फोर्स स्टॉप करना है। तो फोर्स स्टॉप करने के लिए आप सिंपल फोर्स स्टॉप पे क्लिक करें और उसके बाद ओके करें। ठीक है, एंड्रॉयड सेटअप इसका वर्क भी फिनिश हो गया। अब उसके बाद हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद एक और एप्लीकेशन है दोस्तों जिसे आपको डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना है। तो लास्ट एप्लीकेशन है दोस्तों गूगल प्ले सर्विसेज, ये रहा, आप इस पर क्लिक करें। सेम टू सेम वही काम करना है, डिसेबल एंड फोर्स स्टॉप। तो आप यहां से इसे डिसेबल करें, उसके बाद डिसेबल ऐप कर दें, उसके बाद फोर्स स्टॉप करें और लास्ट में आपको सिंपल यहां से ओके कर देना है। ठीक है,
तो अब जो भी एप्लीकेशन जिसे आपको डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना था वो डिसेबल और फोर्स स्टॉप हो चुके हैं। अब देखिए आपको करना क्या है, अब यहां से बैक आइए।
बैक आने के बाद आप यहाँ से नीचे आए, नीचे आएंगे तो यहाँ एक एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा दोस्तों सेटिंग्स का। ये देखिए, ये रहा सेटिंग्स। आप सिंपल सेटिंग्स पे क्लिक करें। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा ओपन का। आप सिंपल ओपन पे क्लिक करें तो यहाँ देखेंगे दोस्तों, ओपन पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आपके डिवाइस की मेन सेटिंग यहाँ पे ओपन हो चुकी है। ओके, डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो गई। सबसे पहले इस डिवाइस का एंड्रॉयड वर्जन मैं आपको चेक करा देता हूं।
मैंने बताया था कि डिवाइस हमारी Latestsecurity Android 12 से अप टू डेट है। तो यहाँ मैं माई फोन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये देखिए डिवाइस का सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। इसीलिए दोस्तों मैंने आपको बताया कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप tecno के उन सारे डिवाइसेस का frp bypass कर सकते हैं जिनका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। अब आपको करना क्या है, यहां से आप नीचे आइए, बिल्कुल नीचे आपको आना है। यहां पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा स्पेशल फंक्शन का, आप सिंपल स्पेशल फंक्शन पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों एसेसिबिलिटी पे। एसेसिबिलिटी के बाद आपको क्लिक करना है एसेसिबिलिटी मेन्यू पे और यहां ध्यान दीजिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ये ऑफ है ना, आपको इसे ऑन करना है तो आप यहां नीचे से इसे ऑन करिए। उसके बाद यहां से आप सिंपल अलाउ करिए और लास्ट में आपको सिंपल गॉट इट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ये ऑन हो गया। जैसे ये ऑन होगा आप देखेंगे दोस्तों, ये देखिए ग्रीन कलर का सिंबल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और जब इस सिंबल पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है, अब यहां से आपको बिल्कुल बैक चले जाना है होम स्क्रीन पे। तो यहां से आप बिल्कुल नॉन स्टॉप बिल्कुल बैक चले आए, आपको बिल्कुल बैक आना है होम स्क्रीन पे। ये देखिए हम बैक आ चुके हैं बिल्कुल होम स्क्रीन पे। अब आपको एंड्रॉयड सेटअप करना है, तो चलिए सेटअप करते हैं। तो इसके लिए सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, ओके, यहां से स्किप करेंगे। ओके, यहाँ पे दोस्तों एक छोटी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। डिवाइस हमारी वाईफाई से कनेक्ट है, लेकिन अब होगा क्या, यहाँ पे डिवाइस स्टक हो जाएगी, आगे प्रोसेस नहीं करेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे डिवाइस बिल्कुल स्टक हो चुकी है, आगे प्रोसेस नहीं कर रही है, ठीक है। तो आपको करना क्या होगा, वाईफाई को डिस्कनेक्ट करना होगा, ठीक है। तो डिस्कनेक्ट करने के लिए ये कनेक्ट है, मैं सिंपल इस पर ऐसे टैप करके रखूंगा। उसके बाद यहाँ देखिए फॉरगेट का ऑप्शन है, तो मैं फॉरगेट पे क्लिक कर दूंगा। वाईफाई डिस्कनेक्ट हो गया। अब उसके बाद यहां से हम बिल्कुल बैक चले आएंगे, आपको बिल्कुल बैक आना है होम स्क्रीन पे, ठीक है। अब आपको फिर से डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट करना है, तो आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करिए, नेक्स्ट पे क्लिक करिए, यहां से स्किप करिए, ओके। और अब डिवाइस को आप वाईफाई से कनेक्ट करिए। तो यहां पे मैं फिर से डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट कर देता हूं। ओके, डिवाइस कनेक्ट हो गई। अब कुछ सेकंड वेट करिए, ये आगे प्रोसेस कर जाएगा। आप देख सकते हैं ये आगे प्रोसेस कर गया, ठीक है। अब उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करिए, ये बॉक्स को चेक करिए, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। ओके, कुछ सेकंड आपको यहां पे वेट करना है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस मेथड से आप Tecno Spark 9 ही नहीं बल्कि tecno के उन सारे डिवाइसेस का frp bypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। जस्ट अ फ्यू मोमेंट, कुछ सेकंड आपको वेट करना है।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज आप मुझे सपोर्ट करिए। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। और अब दोस्तों यहां पे आप ध्यान दीजिए, यहां ऊपर की तरफ ये देखिए चेकिंग फॉर अपडेट और ये देखिए ये कंटिन्यू राउंड करेगा। यहां पे काफी टाइम आप वेट करेंगे, लेकिन आप देखेंगे यहां पे सिर्फ चेकिंग फॉर अपडेट और ये कंटिन्यू राउंड करेगा। ओके, अब आपकी डिवाइस बिल्कुल स्टक हो जाएगी। तो अब देखिए आपको करना क्या है, आगे आपको जो भी करना है पहले मैं एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आप अच्छे से समझ लें, उसके बाद प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। तो अब दोस्तों वर्क शुरू होता है एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट का, जिसे आपने ऑन किया था। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट पे क्लिक करना होगा। तो ये सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे, मैंने पहले भी दिखाया था। उसके बाद आपको क्लिक करना होगा असिस्टेंट पे। जैसे ही आप असिस्टेंट पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहां पे देखेंगे आपको ब्लू कलर की सेटिंग मिलेगी। आपको करना क्या है, सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना है। इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। और आपको याद होगा आपने गूगल प्ले सर्विसेज को डिसेबल किया था, डिसेबल किया था ना, आपको सिर्फ और सिर्फ गूगल प्ले सर्विसेज को इनेबल कर देना है। तो आपको समझ में आ गया आपको क्या करना है। अब चलिए ये चीज मैं प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले हम क्लिक करेंगे एसेसिबिलिटी पे, उसके बाद असिस्टेंट पे। यहां पे दिखेगा सेटिंग, नहीं दिखा, फिर से ट्राई करते हैं। एसेसिबिलिटी, असिस्टेंट, सेटिंग दिखेगा। जैसे ही सेटिंग दिखेगा आपको तुरंत सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना है। एसेसिबिलिटी, असिस्टेंट, कंटिन्यू आपको ये रिपीट करते रहना है, ऐसा कई बार आपको करना पड़ेगा। इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। आपने गूगल प्ले सर्विसेज को डिसेबल किया था, आपको उसे इनेबल करना है। एसेसिबिलिटी, असिस्टेंट, सेटिंग, और ये देखिए दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं मैंने कितनी बार ट्राई किया और फाइनली दोस्तों ये देखिए गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो यहाँ पे ओपन हो चुका है। ठीक है, तो जो स्टेप्स बताया सेम स्टेप्स फॉलो करिए, आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। और अब दोस्तों मैंने बताया था कि आपको इसे इनेबल कर देना है। यहाँ पे देखिए इनेबल का ऑप्शन है, ठीक है, तो आप सिंपल यहाँ इनेबल पे क्लिक कर दीजिए। अब ये देखिए गूगल प्ले सर्विसेज हमारा इनेबल हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों यहां से आपको एक एक पॉइंट बैक जाना है, ठीक है। पहले एक पॉइंट बैक जाएंगे और वेट करेंगे। यहां ऊपर की तरफ गूगल सर्विसेज शो करना चाहिए, ठीक है। अगर सपोज करिए एक पॉइंट बैक जाने के बाद गूगल सर्विसेज नहीं शो करता है तो एक पॉइंट और बैक जाना है और वेट करना है, यहां पे शो करेगा गूगल सर्विसेज। तो पहले मैं एक पॉइंट बैक जाऊंगा, तो यहां से मैं एक पॉइंट बैक जाता हूं और वेट करूंगा। गूगल सर्विसेज नहीं शो किया, एक पॉइंट और बैक आएंगे और वेट करेंगे।
और ये देखिए फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं गूगल सर्विसेज यहाँ पे शो कर दिया। तो गूगल सर्विसेज शो कर दिया, इसका मतलब हमारे डिवाइस का frpbypass हो चुका है। कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखा देता हूं। मोर पे क्लिक करेंगे, मोर पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, यहां से हम ओके कर देंगे। आपके डिवाइस का frpbypass हो चुका है, लेकिन फिर भी मैं आपको कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखा देता हूं। इस ऑप्शन को हम स्किप करेंगे, यहां से ओके करेंगे, ओके, यहां से इस ऑप्शन को स्किप करेंगे, वंस अगेन स्किप पे क्लिक करेंगे, ओके, और उसके बाद सिंपल इस एरो पे क्लिक कर देंगे। ये देखिए बेस्ड ऑन एंड्रॉयड 12, डिवाइस हमारी एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया Tecno Spark 9 का frpbypass करने का तरीका। withoutpc विदाउट laptop मेरी इस वीडियो को देखकर घर बैठे बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने Tecno Spark 9 का frpbypass कर पाएंगे। ये देखिए फाइनली कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखा दिया, हमारे डिवाइस Tecno Spark 9 का frpbypass हो गया। एक चीज और, एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ये आपने ऑन किया है, इसे आपको ऑफ करना है। तो ऑफ करने का तरीका बहुत सिंपल है, आपको जाना होगा डिवाइस की मेन सेटिंग में। सेटिंग के बाद बिल्कुल लास्ट में आएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा स्पेशल फंक्शन का। उसके बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों, यहाँ पे नीचे की तरफ मिलेगा एसेसिबिलिटी, आप एसेसिबिलिटी पे क्लिक करिए। उसके बाद एसेसिबिलिटी मेन्यू पे, और यहां से आपने इसे ऑन किया था, यहां से आप सिंपली इसे ऑफ कर दें। ध्यान रहे दोस्तों, इस मेथड से tecno के उन सारे डिवाइसेस का एफआरपी आप bypass कर सकते हैं जिनका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 से अप टू डेट है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसा लगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो के लास्ट में एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज दोस्तों आप मुझे जरूर सपोर्ट करें। सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.